जी नमस्कार, जय Hind to all of you. क्या हाल चाल? तो मुझे आप सभी जल्दी से बता देंगे क्या मैं लाइव आ चुका हूं और मेरी आवाज़ स्पष्ट होनी चाहिए, बिल्कुल ऑडिबल होनी चाहिए। फैन चलो धीरे, चलो भाई, I am live, मैं लाइव आ चुका हूं। अंजनी, प्रतीक, श्रद्धा, राघव, क्या हालचाल? तो हम लोगों ने जो लास्ट वीक का डिस्कशन था article 12, क्योंकि article 12 भी फंडामेंटल राइट वाले चैप्टर का पार्ट है, तो आज फंडामेंटल राइट के डिस्कशन को ही आगे बढ़ाएंगे और कई प्रश्न लीला केवल फंडामेंटल राइट पर होगी, ठीक है। वेरी गुड। कैसे हो उदित, अंजनी? ठीक है, आप सभी के कमेंट मुझे दिख रहे हैं तो मैं आप सभी को लेकर आगे बढ़ता हूं। तो हमारी चर्चा बेटा फंडामेंटल राइट पर होगी, पार्ट टू पर होगी। ये लेक्चर नंबर सिक्स है Constitution of India के लिए। आप किसी भी राज्य के न्यायिक सेवा की तैयारी कर रहे हों, आप सभी का प्रश्न लीला में स्वागत है। लीला मैं करूंगा, प्रश्न मेरे रहेंगे, जवाब आप देंगे, फंसेंगे आप, गलती आप करेंगे, लेकिन जितनी गलती करेंगे, जितना डाउट होगा, ये जान लेना एग्जामिनेशन में सफलता की जो प्रोबेबिलिटी है, जो चांसेस हैं, वो उतना बढ़ जाएगा। तो मेरा नाम आत्म प्रकाश सिंह सर है, आप सभी को पता होगा अब तक तो, ठीक है। तो चलिए, आप सभी खूब सारा प्यार मुझे कमेंट सेक्शन में भेजिए और मैं आप सभी को लेकर आगे बढ़ता हूं। संजुक्ता, आशीष, अंजनी, पुष्कर, जौदौन, चलो भाई। तो नियम बिल्कुल सेम है, आपके सामने एक सवाल होगा, उस सवाल में बेटा आपको सफिशिएंट समय दिया जाएगा पढ़ने का, और आपको जो आंसर है वो जब मैं पोल एक्टिवेट करूंगा तो कमेंट सेक्शन में करना है, ठीक है। तो पोल बड़ा होशियार है, वो आपके आंसर्स को ले लेगा and the leader board will be prepared accordingly. तो चलिए मैं आज के सेशन की शुरुआत करता हूं। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, फंडामेंटल राइट से है। पहले सवाल ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिए। सवाल है article 12 से, ठीक है। आपके सामने बेटा चार ऑप्शन है, आपको बताना है वन टू थ्री में कौन सा स्टेट है, कौन सा स्टेट नहीं है। आपका पोल शुरू करता हूं।
वेरी गुड, शाबाश। तो ठीक है, इस सवाल का जो सही जवाब है वो है आउटा। आउटा मतलब public sector undertaking, district planning committee और प्राइवेट पार्टी जो ट्रिपल पी मॉडल के साथ सरकार के साथ काम कर रही है। ये तीनों ही राज्य हैं। अब राज्य क्या है, बहुत सारे राज्यों के जो पैरामीटर्स हैं वो आप देख के समझ जाएंगे, जो मैंने article 12 आप लोगों को पढ़ाया है। उसके बावजूद मैं आपसे कहूँगा कुछ चीज़ों को याद कर डालो, एक लिस्ट बना लो, है ना, क्या राज्य है क्या राज्य नहीं है, प्रीलिम्स में सवाल पूछा जाता है, ठीक है। हम्म, तो चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर। The source of power of judicial review, न्यायिक पुनर्वलोकन, ठीक है ना। तो जुडिशियल रिव्यू का सोर्स क्या है? आपके सामने चार ऑप्शन है। आपका पोल शुरू होता है अब, ध्यानपूर्वक पढ़िए और आगे बढ़िए। ये पीवाईक्यू भी है। सृष्टि, लकी, चलो भाई सभी आगे बढ़ेंगे। बहुत अच्छे, शाबाश। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है सी, ठीक है ना, article 13 of the Constitution of India, ठीक है।
बेटा सोर्स पूछा है ना, article 13 कहता है जो भी लॉज बनेंगे that should be in consonance with the fundamental right. तो ये तो रेमेडी हो गई। वैसे यहाँ भी जुडिशियल रिव्यू होता है, लेकिन जब 32, 226, 13, 137, 142 सब दिया है तो सबसे बढ़िया विकल्प है article 13। ठीक है, शाबाश। ठीक है, आपके पास तीन ऑप्शन है, आपको बताना है राइट टू इक्वालिटी के एम्बिट में क्या क्या आएगा। ठीक है, हम्म, शाबाश। चलो भाई, आपका पोल खत्म होता है। क्वेश्चन नंबर 3 का सही जवाब है सी। ठीक है, 70% बच्चों ने सही जवाब दिया। बेटा ये देखो, एबोलिशन ऑफ टाइटल तो है ही है, डायरेक्टली आपको फंडामेंटल राइट में मिल जाएगा। Abolition of economic inequality basically directive principle of state policy में दिया हुआ है। ठीक है ना, ये फंडामेंटल राइट में थोड़ी ना है। और उसी तरीके से बेटा protection of language and culture तो बिल्कुल अलग डीपीएसपी है, 350, 350 ए वगैरह पढ़ोगे, है ना, तो ये तो बिल्कुल डायरेक्ट बियरिंग है फंडामेंटल राइट पर। पूछा राइट टू इक्वालिटी मतलब इस क्लासिफिकेशन में क्या क्या आता है। ठीक है, तो इसका सही जवाब है सी। वेरी गुड। कैसी हो प्रिया, भुज्जू? भाई बहन एक साथ मिल रहे हैं, वाईटी पर पहले रोज मिलते थे। ठीक है, The right to equality provided in the Constitution covers which of the following fundamental right? भाई यदि हम समानता के अधिकार की बात करते हैं तो 1 2 3 में कौन सा समानता का अधिकार आएगा? ठीक है, वेरी गुड। तो देखिए इसका सही जवाब है ए, मतलब पहला सही, दूसरा सही, तीसरा गलत। बेटा ये टू मूव फ्रीली ये तो आर्टिकल 19 है, है ना, ये इक्वालिटी में नहीं आता है, ये तो दूसरा क्लासिफिकेशन है, ठीक है। ये क्लासिफिकेशन राइट टू फ्रीडम से जुड़ा हुआ है, ठीक है ना। तो तीसरा गलत है, पहला सही है, दूसरा सही है, क्योंकि राइट टू इक्वालिटी पूछा जा रहा है। शाबाश। तो question number four is A, ठीक है, नब्बे परसेंट बच्चों ने सही जवाब दिया। The expression creamy layer article 16 से जुड़ा ये सवाल है, ठीक है ना। तो सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में इसे यूज किया रिजर्वेशन को लेकर। इसका क्या मतलब है क्रीमी लेयर का? वेरी गुड सृष्टि, पूनम जी।
नब्बे परसेंट बच्चे सही जवाब दे रहे हैं, शाबाश। भैया हम कहते हैं जिसके पास क्रीम है, जिसके पास संसाधन है, पैसा है, है ना, उसे रिजर्वेशन क्यों दे रहे हो? बेसिकली ओबीसी में हम क्रीमी लेयर के शब्द को यूज़ करते हैं, लेकिन एक बार प्रीलिम्स में ये भी पूछा गया था, इसे मतलब क्वाइन किसने किया, तो ये बेटा सत्तानाथन कमीशन 1970 का डेवलपमेंट है। कहा गया कि जो क्रीमी लेयर के लोग हैं उनको रिजर्वेशन मत दीजिए, ठीक है। चलो वेरी गुड पृथ्वीराज मंडल, ठीक है। तो article 14 जब आप पढ़ते हैं तो article 14 में एक कॉन्सेप्ट है इक्वालिटी बिफोर लॉ का, एक कॉन्सेप्ट है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ का। आपसे पूछा जा रहा है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ में क्या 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 आएगा। आप आराम से पढ़िए, मैं आपको 90 सेकंड देता हूं, फिर जवाब दीजिए। सभी बच्चे pw की एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे, है ना। जब तक आपके मोबाइल में वो एप्लीकेशन नहीं होगी, आपके सिस्टम में वो एप्लीकेशन नहीं होगी, आपको कंटेंट नहीं मिल सकता, ठीक है। मुझसे टेलीग्राम पर कोई नहीं कहेगा। सारे बच्चे pw की एप्लीकेशन को बेटा आप अपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो। वेरी गुड, अड़तीस परसेंट बच्चे सही जवाब दे रहे हैं। देखो बेटा, इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ का मतलब होता है जो जिस परिस्थिति में है उस परिस्थिति में समानता की बात करूं।
मैंने नीति 1.0 में लगभग साढ़े तीन घंटे की क्लास या चार घंटे की क्लास इसी विषय पर ली है। भाई जो जंगल में रहने वाला ट्राइबल है उसका मुकाबला एपी सर से करोगे? नहीं कर सकते ना। उसके पास लाइट नहीं, इंटरनेट नहीं, योग्यता नहीं, संसाधन नहीं है ना, तमाम चीज़ें नहीं हैं। तो हम दोनों बराबर कैसे होंगे? बराबरी की बात तो बराबरों के बीच की जाएगी। इसका सबसे बढ़िया विषय है टू, ठीक है ना, कि आप इक्वालिटी ऑफ ट्रीटमेंट की बात केवल उन लोगों के लिए करेंगे जो इक्वल सर्कमस्टेंसेस में है, ठीक है ना। बहुत अच्छे। हम्म, वीर प्रताप कैसे हो बाबू? तुम कल वीर आए नहीं थे? अच्छा, कल एक लाइव इवेंट था आपके लिए, pw ने बिल्कुल एक अलग चैनल, सेपरेट चैनल इंट्रोड्यूस किया और कल आप लोग उसमें आए नहीं, बहुत सारे बच्चे। भाई तुम ही लोग ने तो कहा था ऐसा करो, तो ये सही है, मतलब पहले जिद करो फिर पार्टिसिपेट मत करो। सबकी अटेंडेंस शीट निकलवाता हूँ। देखिए article 14 मैंने आपको एक केस पढ़ाया था, नीति के बच्चे यहाँ पर मौजूद हैं। नीति के बच्चों तुम बोलना हाँ, डालमिया का केस बेटा मैंने पढ़ाया था 1958 का। तो डालमिया के केस में हमने जिन 10 पॉइंट्स पर बात की थी वो क्लास लेजिस्लेशन से ही तो जुड़ा है। तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं सभी बच्चों से, क्लास लेजिस्लेशन का क्या मतलब है? Thank you so much Janvi. Lanku, Janvi देखो कितनी पॉजिटिव बच्ची है। वाह क्या बात है भाई, हंड्रेड परसेंट बच्चे सही जवाब दे रहे हैं, है ना।
बहुत बढ़िया। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन है, एक मिनट, क्या है क्वेश्चन नंबर सेवन का जो दूसरा विषय है बेटा वो गलत है, केवल पहला सही है। लिखा है class legislation applies only to the private individual. अगर आप आर्टिकल 14 पढ़ेंगे और आर्टिकल 14 में बेटा जो पर्सन शब्द है ना, हम कहते हैं ना कि सभी के साथ बराबरी की बात करो, तो उसमें बेटा लीगल पर्सन भी आएँगे। लीगल पर्सन मतलब जो स्टैट्यूटरी कॉरपोरेशंस हैं वो भी आएँगी, ठीक है, कंपनीज आएँगी, रजिस्टर्ड सोसाइटीज आएँगी और जो भी दूसरे लीगल पर्सन हो सकते हैं। तो ये कहना महागलत हो जाएगा कि जो क्लास लेजिस्लेशन की बात आर्टिकल 14 में डालमिया में सुप्रीम कोर्ट कर रही है वो केवल प्राइवेट इंडिविजुअल पर लागू है, है ना। हाँ ठीक है, तो सबके ऊपर है। क्यों जानवी, प्रतीक्षा, मनु, मनु सैनी, ठीक है बेटा, ये सवाल बड़ा महत्वपूर्ण है, मैं आशा करूँगा आप लोग एग्जामिनेशन में बेटा इसमें गलती नहीं करेंगे, ठीक है ना। ठीक है, राइट टू इक्वालिटी का इम्प्लाइड कोनोटेशन, इम्प्लाइड मीनिंग पूछा जा रहा है। एक तो एक्सप्रेस होता है, एक इम्प्लाइड होता है। वन टू थ्री, आपको बेटा क्या सही है वो बताना है। आराम से पढ़ो फिर जवाब दो। एक्सप्रेस, इम्प्लाइड दोनों ही मतलबों के साथ समानता के अधिकार को पढ़ना है। मतलब अगर आप ऑप्शन पढ़ेंगे तो कॉमन सेंस पर भी ये सवाल सही किया जा सकता है।
वेरी गुड, ज़्यादातर बच्चे सही जवाब दे रहे हैं। इस क्वेश्चन का सही जवाब है बेटा डी, ठीक है ना, डी। देखो लिखा है all citizen will be treated alike. अरे ये लोग मतलब एक जैसे इनके साथ ट्रीटमेंट नहीं होता है, ये नहीं है राइट टू इक्वालिटी, है ना। जैसी जिसकी सामाजिक आर्थिक परिस्थिति वैसे उसके साथ रिजर्वेशन की व्यवस्था। Same legal provision apply on all citizen. आप लोग आर्टिकल अरे सेक्शन 46 पढ़ते हैं अरेस्ट में, हम लोग कहते हैं महिला को गिरफ्तार मत करो सूर्यास्त के बाद सूर्योदय के पहले, पुरुषों के लिए तो ऐसा नहीं कहते हैं। तो ऐसा नहीं है बेटा, लीगल प्रोविज़न सामाजिक और राजनीतिक आर्थिक स्थिति को देख के भी। बेल में आप लोग पढ़ते हैं 16 साल से कम उम्र है, महिला है, बूढ़ा है, तो उसको सेक्शन 437 में नॉन बेलेबल ऑफेंस में भी बेल दी जा सकती है। तो कहने का मतलब है कि लीगल प्रोविज़न सामाजिक स्थिति के अनुसार एप्लीकेबल होते हैं, ठीक है। 15, 16, 17 जो आर्टिकल है, आपको बेटा बताना है ये जो तीन कानून है, ठीक है ना, कैसे जुड़े हैं, ठीक है, कि 15, 16, 17 को सच करने के लिए इनमें से कौन से कानून जिम्मेवार हैं। अच्छा, पिछले सवाल में बहुत गलतियां किए थे आप लोग। हम्म, मानवेंद्र वेरी गुड बेटा। शुभांगी ऐसे ही जवाब एग्जामिनेशन में देकर आओगी, सिलेक्शन पक्का। अब ये सब चीटिंग कर रहे हैं। अरे भुज्जू क्या हुआ बेटा, आओ आओ बेटा, तुम बनारस आ जाओ। बहुत अच्छे, 94% बच्चे सही जवाब दे रहे हैं। भाई ये तीनों ही कानून 15, 16, 17 को सच करने के लिए तो लाए गए हैं, है ना? क्यों भाई एक्टिव? ठीक है, वेरी गुड, सही सही सही। चलो, अस्पृश्यता का अंत, एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, किस कैटेगरी ऑफ फंडामेंटल राइट से जुड़ा है? प्रिया ग्वाल, ये तो खेला करने लायक सवाल है, लेकिन ये पी वाई क्यू का सवाल है। बिहार यूपी में ऐसे सवाल पूछे गए हैं, एमपी में भी पूछा गया है, आसान मत समझना। चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, ये सब राइट टू इक्वालिटी से जुड़ा है। Protection of civil right act आज सुबह ही मैंने नीति में पढ़ाया। हम्म, वो दिन भी क्या दिन थे। कल को तुम आईबी में चले जाओगे तब भी हम यही कहेंगे, ये दिन भी क्या दिन है। नहीं जाना है ना आईबी में, जिंदगी भर पढ़ना है। शाबाश, इसका सही जवाब है राइट टू इक्वालिटी। ठीक है, 94% बच्चों ने सही जवाब दिया। सब बेटा राइट टू इक्वालिटी से जुड़ा है, तो जितने क्लासिफिकेशन हैं वो आपको याद करने होंगे। ठीक है, आर्टिकल 19 से 22 तक का जो क्लासिफिकेशन है उसमें क्या क्या आता है, कौन से फंडामेंटल राइट आते हैं? अभी मेरी 8 बजे से भी क्लास है, जो क्रैश कोर्सेज चल रहे हैं उसमें भी संविधान पढ़ाऊंगा। सुबह संविधान, अभी संविधान, शॉर्ट्स में संविधान, रात को संविधान। आज एक डिबेट भी थी, न्यूज़ वाले आए थे रामनवमी पर, उसे भी सेकुलरिज्म से जोड़ा, वहाँ भी संविधान। ऐसा लगता है मेरे अंकल वगैरह हैं, मेरे साथ रहते हैं।
बहुत अच्छे बेटा, ठीक है, शाबाश। तो इसका सही जवाब है केवल ए। 73% बच्चे सही जवाब दे रहे हैं, ठीक है बेटा। ये जो प्रोहिबिशन ऑफ ट्रैफिक वाला विषय है ये तो article 23 में दिया है, क्यों? तो कहाँ से तुम लोग 1922 कर रहे हो? 1922 में। उसके बाद जो प्रोहिबिशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट का विषय है वो तो 24 का विषय है। तो आपको मार्जिनल हेडिंग याद होनी चाहिए, है ना। सारे फंडामेंटल राइट की मार्जिनल हेडिंग आपको याद होनी चाहिए, नहीं तो नहीं कर पाओगे, ठीक है। चलो आज के सेशन का आखिरी सवाल, स्टेटमेंट नंबर 1 2 3 में से कौन सा स्टेटमेंट वॉयलेट करता है राइट टू फ्रीडम को? ध्यान से पढ़ना एक एक स्टेटमेंट को और मुझे सही जवाब देना, ठीक है। मैं 90 सेकंड देता हूं। आप सभी को रामनवमी की बहुत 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 शुभकामनाएं। प्रभु आपको मेहनती बनाएं, आप अपनी मेहनत से सफल हों, है ना। इतना आपको कॉम्पिटेंट बनाएं कि आप बेटा अपनी मेहनत से सफल हों। By the end of next year सारे बच्चे मेरे सेलेक्ट हो जाएं, नौकरी बढ़िया पा जाएं, जज बन जाएं, प्रशासनिक अधिकारी बन जाएं, जो अपनी सिविल सर्विसेज हैं। बी ये वॉयलेट कर रहा है। आउटसाइडर बेटा कुछ एरिया में प्रॉपर्टी नहीं ले सकते हैं, तो इससे वॉयलेशन है राइट टू फ्रीडम का। आए घर पे अभी हैं, गजब सब बात करते हैं। मान लो एपी सर देखने में ट्राइबल लगता है, एपी सर के पास 200 स्क्वायर फीट जमीन है, उसके दादा ने दी, तो आएगा गोवा से कोई खरीद ले जाएगा, मतलब गोवा में कोई बाहर से आया स्विट्जरलैंड का, फिर कहा एपी सर की ज़मीन खरीदेंगे, हम देंगे अपनी ज़मीन उसको। ऐसा जवाब नहीं देते हैं बेटा, बीपी बढ़ जाए टीचर का। ये गलत, ये गलत, ये सही। भाई रूलिंग पार्टी के खिलाफ कोई पब्लिकेशन करेगा तो करने दो ना। इंडियन एक्सप्रेस में, Indian Express newspaper versus Union of India में यही तो कहा गया, Bennett Coleman versus Union of India में यही तो कहा गया, क्यों? तो इसका सही जवाब है सी। हम्म थ्री वैसे तो कुछ भी, चलो। तो चलिए, आज हम लोगों ने बारह सवाल किए, तीन सवाल कम कर रहे हैं क्योंकि अभी मुझे फिर से लाइव जाना है, ठीक है? लेकिन बेटा यकीन मानो, अगर आपने आने वाले एक साल इस तरीके की प्रैक्टिस संविधान में कर ली तो आपको फिर अलग से पीवाईक्यू प्रैक्टिस नहीं करनी पड़ेगी। और इन्हीं एक्सरसाइजेज में से आपको सवाल आपके एग्जामिनेशन में मिलेंगे, ठीक है? तो चलिए एक बार रिजल्ट देख लेते हैं। ठीक है, अंजनी, भुजबल, प्रिया अग्रवाल, वाह वाह, क्या बात है प्रिया। पृथ्वीराज, मानवेंद्र, संजुक्ता, प्रतीक, शाबाश। तो भाई ये लीडर बोर्ड है, आप लोग अपने नामों को देख लें। बेटा लगभग सवा दस बजे, ठीक है? तो इस सेशन को लाइक वगैरह कर लेना आप लोग ज़रूर से, ठीक है? और अगर अच्छा लगे है, अच्छा लगा सेशन तो उसे शेयर भी करो। pw के एप्लीकेशन को ज़रूर अपने मोबाइल में रखो। ये जो फाइल है मेरे नोट्स के साथ आपको एप्लीकेशन से मिल जाएगी, ठीक है? वेरी गुड संजुक्ता। चलिए ठीक है फिर अंजनी, इसी तरीके से बेटा हर एक्सरसाइज में कोशिश करो कि टॉप थ्री में रहो, कुछ करना ही नहीं पड़ेगा प्रीलिम्स के लिए, ठीक है? ठीक है फिर thank you so much everyone. अब हम लोग वापस मिलेंगे अगले वेंसडे को। आप जुड़े रहिए pw के साथ, हमारे नए चैनल के साथ। सभी बच्चे नए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Judiciary के तमाम बढ़िया कंटेंट आपको बेटा उस पर मिलने वाले हैं, लगातार आपको क्लासेस मिलेंगी। और फिर अगले वेंसडे को हम लोग फिर मिलेंगे Constitution of India की प्रश्न लीला में। Okay Prithviraj, thank you so much everyone. जय हिंद।